इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Coversyl-AM 8 बटा पाँच टैबलेट का इस्तेमाल हाइपरटेंशन यानी कि उच्च रक्तचाप के इलाज में किया जाता है। यह दो दवाओं का एक कॉम्बिनेशन है जिसे ब्लड प्रेशर के नियंत्रण के लिए उस समय काम में लिया जाता है जब कोई एकल दवा काम नहीं कर रही होती है। यह उच्च ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है और इस प्रकार भविष्य में हार्ट अटैक और स्ट्रोक की संभावनाओं को कम करता है। आप Coversyl-AM 8 बटा पाँच टैबलेट को दिन के किसी भी समय खाली पेट ले सकते हैं, लेकिन इसे हर दिन एक नियत समय पर लेना अच्छा रहता है। डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं तब तक इसे लेते रहें। भले ही आपको ठीक लगे तो भी इस दवा को अपने आप से बंद न करें, क्योंकि उच्च ब्लड प्रेशर के अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति बिगड़ सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना, अपने वजन को कम करना और स्वस्थ डाइट खाना आपके ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में भी मदद करेगा। इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। इससे एड़ियों में सूजन, सिर दर्द, खांसी, कमजोरी और थकान जैसे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इससे चक्कर भी आ सकते हैं, इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग तथा मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाली कोई भी गतिविधि न करें। इससे खून में पोटेशियम का स्तर बढ़ सकता है, इसलिए पोटेशियम से भरपूर भोजन या सप्लीमेंट से बचें। इलाज के दौरान आपको ब्लड प्रेशर, किडनी फंक्शन और इलेक्ट्रोलाइट्स लेवल की नियमित निगरानी के लिए कहा जा सकता है। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर या किडनी में कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं, विशेष रूप से जिनका इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेशर या हृदय के इलाज के लिए किया जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।